गोवर्धन के नगला कहरी में दिव्यांग व्यक्ती के मारपग्र दवंगों ने कई साल से कबजा कर रखा है जिसकी वज़े से दिव्यांग व्यक्ती को अपने घर तक आने जाने में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है दिव्यांग व्यक्ति ने इसकी शिकायत कई बार प्रसासनिक अधिकारियों से की लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई मामला गोवर्धन के नगला केहरी का है जहां पर एक मनोज नामक दिव्यांग व्यक्ति रहता है जिसने कई साल पहले किसी कारणवस अपना पैर गवा दिया था वो अपने पूरे परवार के साथ अपने पैतरक मकान में रहता है उस घर से बाहर आने जाने के लिए कोई रास्ता नहीं है जिसकी वज़े से उसे खेतों में होकर गाउं के मेन रास्ते तक आना पड़ता है जो क्या समज्च थे अपर रस्त नाइड़ है कि अपसे रहे हैं तो इसको लेगा कहाँ से निकलती है यह कितों में नेकल जाते हैं या फिर गोवरगावर गे रहे जाते जाते दो पाने नेकलना पड़ता है कि को तुमें तो इसको लेकर आवन बवागा कि अजय है तो आज करता कि अबन पोस दिनके आरम बोला या रसे वो बिकलांगे जी दो साल होगी अश्वेंड भी अब क्या खरें परेशान होड़ी साथ यह अखेली गूमने फिरने वाली हो कोई है नी साथ में तो आपके अस्वेंड भीकला आंगे तो पर कहां किस बिकाई शौच के लिए कहा तो स्वाच के लिए भी आमने प्रतान से नहीं बोला अभी बोला जी सबने कहते हैं दिलवाईए दिलवाईए एक को सब्दार ही मिल गया है विकलांग बिक्ति के रास्ते पर दबंगनों ने किया कई साल से कब जा कई बात